नमुस्त गुरुदेव संतोष का व्यवहारिक अर्थ क्या है और हमारा संतोष कैसा होना चाहिए जिससे जीवन के कोई काम न रुके और यात्रा सुख में हो संतोष को हम लोगों ने जिस तरीके से वरिवासित कर रखा है उससे यही होता है कि कुछ मत करो हाथ पर हाथ धर कर बैठ जाओं यह संतोष का पूर्ण रूप नहीं है संतोष का एक रूप यह है कि कोई भी कर्म करो उसके परिणाम में संतोष रखो अगर आप कर्म करते समय आकुलित होगे तो सदेव दुखी होगे और कर्म करने के बाद उसके परिणामों के प्रती संतोष रखोगे तो सदेव प्रिशन रहोगे तो संतोष का पहला चरण निश्कर्म बनने की जगा कर्म करना पर उसके परिणामों के प्रती संतोष रखना संतुष्ट रहना प्रती संतोष रहना